कोई भी देख के यकीन नहीं कर पाएगा कि ये बर्फ़ी मावे से नहीं बनी है। ना दूध का खर्चा, ना मावे का खर्चा, बिना गैस जलाए, बिना चाशनी के आज ये बर्फ़ी की रेसिपी मैं आपके लिए लाई हूँ। देखने में ये जितनी सुंदर है, टेस्ट में उससे भी सुपर है। बहुत ही कम सामानों से दानेदार और सॉफ्ट बर्फ़ी बनके तैयार हुई है। कोई भी यकीन नहीं कर पाएगा कि आपने ये घर पे बिना मावे के बनाई है। लोग तारीफ़ें करते नहीं थकेंगे जब आप उन्हें ये बर्फ़ी खिलाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ एक मिक्सर जार में मैंने ले ली है आधा कप चीनी और मैं डाल रही हूँ दो इलायची अच्छे फ्लेवर के लिए। अब इसे बारीक पीस लेते हैं। ये देखिए मैंने पीस तो लिया है पर बारीक हुई है नहीं हुई है छानने से पता चलेगा। तो एक मिक्सिंग बोल ले लेते हैं और उसमें एक छलनी से इसे छान लेते हैं क्योंकि पूरी तरह से पीस नहीं पाती है कभी-कभी, तो जो मोटे दाने होंगे वो छलनी के ऊपर रह जाएंगे। अगर आपकी मिक्सी में बारीक पिस जाती है चीनी तो छानने की ज़रूरत ही नहीं है। देखिए छन चुकी है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप ही मलाई। तो जिस कप से हमने चीनी नापी थी उसी कप से मैं मलाई डाल रही हूँ इसमें। आप कोई भी एक कप सेट कर लें और सारा मेजरमेंट उसी कप से करें। तो देखिए आधा कप मैंने चीनी ली थी तो आधा कप ही मलाई ली है और इसे मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए मिक्स हो चुकी है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप नारियल का बूरा या फिर डेसिकेटेड कोकोनट। ये भी आधा कप ही लिया है मैंने, उसी कप से नापा है जिस कप से चीनी नापी थी और इसे हल्का सा मिक्स कर लेते हैं। इसे रख देते हैं साइड में और ले रही हूँ मैं ख़ास इंग्रेडिएंट इस बर्फ़ी का, वो है मुरमुरे। आज हम मुरमुरे से बर्फ़ी बनाएंगे। तो यहाँ मैंने दो कप मुरमुरे लिए हैं, यानी कि जो चीनी ली थी उससे चार गुना मैंने ये मुरमुरे लिए हैं। इसे भी पीस लेते हैं। ये ज़्यादा बारीक नहीं होते हैं क्योंकि थोड़ी सी अगर इनमें नमी रहती है तो बारीक नहीं हो पाते हैं। तो इसको भी छलनी से छान लेते हैं। ये देखिए कितने से रह गए हैं दो कप लेने के बावजूद भी। तो इसे छान लेते हैं। अगर आप यहाँ पे नारियल का बुरादा नहीं डालना चाहते हैं, आपको टेस्ट पसंद नहीं है, तो आप मुरमुरे की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, तीन कप ले लें मुरमुरे और उसे पीस लें और वो डाल दें। अब ये भी थोड़ा सा मिक्स हो चुका है। अब यहाँ अच्छे फ्लेवर के लिए थोड़ा मावे जैसा टेक्सचर आ जाए तो मैं यहाँ one fourth cup milk powder डाल रही हूँ और इसे भी मिक्स कर लेते हैं। लेकिन ये अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगी तो अब हमें हाथों का यूज़ करना पड़ेगा। तो अब हाथ से हमें इसे अच्छे से मैश करना पड़ेगा। तो चम्मच से भी जो लगा हुआ है वो उतार लेते हैं और हाथों से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गूंदना नहीं है इसे, हल्के हाथों से मिक्स करना है, नहीं तो सारा जो चीनी है वो मेल्ट हो जाएगी और ये एकदम से ढीला ढीला हो जाएगा, फिर अच्छे टेक्सचर नहीं बन पाएगा बर्फ़ी का। तो बस इसे हल्के हाथों से इस तरह से मिक्स करना है। ये देखिए हो चुका है मिक्स।
आप देख रहे हैं कितना परफेक्ट मिक्सचर बनके तैयार हुआ है, ना जो ना तो ज़्यादा ढीला हुआ है, ज़्यादा ना टाइट है। तो चलिए तैयारी कर लेते हैं इसको जमाने की। तो मैंने यहाँ पे एक टिन ले लिया है और इसके ऊपर लगा रही हूँ मैं एक बटर पेपर या प्लास्टिक, आप जो भी कुछ लगाना चाहें वो लगा दिया मैंने, अच्छे से सेट कर दिया। और इसके यहाँ पे बॉटम में मैं डाल रही हूँ कुछ ड्राई फ्रूट्स, पिस्ता और बादाम डाले हैं मैंने। और थोड़ी सी मैं यहाँ पे ले रही हूँ गुलाब की पंखुड़ियाँ, जो कि बहुत अच्छी लगेंगी इसमें। वाइट में जब ये दिखती हैं अलग से तो बहुत अच्छी लगती हैं। बस अब ये मिक्सचर लेंगे और इसे हाथों से फैला देंगे। तो अच्छा, हल्के हाथों से इसे फैलाएं, ज़्यादा बिल्कुल दबा दबा के ना करें, हल्के हाथों से इसे इवन कर लें, सब तरफ फैला दें। देखिए इस तरह से और बहुत बढ़िया बन के तैयार होगी ये बर्फ़ी। आप यकीन भी नहीं कर पाएंगे कि बिना मावे से बनी है, क्योंकि आप अभी देख रहे हैं कलर बिल्कुल वैसा है मावे जैसा। और बस मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था पंद्रह मिनट के लिए। देखिए अच्छे से सेट हो गई है। फ्रीज़र में ना रखें, फ्रिज में रखें। और अब इसे निकाल लेते हैं बाहर। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुकी है और अभी इस वक्त कोई देख के बता भी नहीं पाएगा कि ये मावे से नहीं बनी है। ये देखिए कितनी बढ़िया बन के तैयार हुई है, कितनी सुंदर लग रही है। बस इसे कट कर लेते हैं। आप जैसे जा काटना चाहें काट सकते हैं। आज मैं इसे लंबे पीसेस में काट रही हूँ, थोड़ा देखने में अच्छे लगते हैं लंबे पीसेस, बाज़ार वाला लुक आता है। तो बस इसी तरह मैं लंबे लंबे पीसेस में इसे काट रही हूँ। ये देखिए, और काटने से आपको पता लग रहा है कि टेक्सचर कितना बढ़िया है। वही बर्फ़ी वाला, जैसे mawa ki barfi होती है, सेम उसी तरह से का, का टेक्सचर है और उसी तरह का टेस्ट भी उसी तरह का आएगा। आपको पता ही नहीं लग पाएगा कि ये मावे से नहीं बनी है। देखिए सारी काट ली है मैंने। अब आपको मैं दिखाती हूँ एक पीस निकाल के। ये देखिए लग रही है ना बिल्कुल मावे जैसी। तो देखा आपने कितनी आसानी से और कितनी इजीली बन गई है ये बर्फ़ी। और तोड़ के दिखाती हूँ मैं आपको, टेक्सचर कितना अच्छा है, कितनी सॉफ्ट, कितनी मुलायम कि मुंह में जाते ही घुल जाएगी। तो Rakshabandhan का त्यौहार आ रहा है और भी हरियाली तीज भी आ रही है, तो मिठाइयों की टेंशन ही नहीं है। आप ये झटपट बना सकते हैं। ये इंग्रेडिएंट जो हैं वो घर पे रहते ही हैं, आपको ज़्यादा बाज़ार से लाने की ज़रूरत ही नहीं है। जो मैंने सामान इसमें यूज़ करे हैं वो अक्सर घर में ही रखे रहते हैं, तो आप कम सामानों से बिना गैस जलाए बना सकते हैं, गैस की भी ज़रूरत नहीं है। तो रेसिपी अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और प्लीज़ सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो मैं आपसे फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।